नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूं आगामी दिनों में, आगामी कुछ महीनों में झारखंड में होने वाले पंचायत, PANCHAYAT SAMITI और ZILA PARISHAD के निर्वाचन की। वर्ष 2020 के नवंबर दिसंबर से ही ड्यू है झारखंड में पंचायत निकायों का चुनाव होना। अब ओबीसी आरक्षण के बिना चुनाव कराए जाने की घोषणा इस बजट सत्र में मार्च में सरकार की ओर से की गई है, जिसका विरोध भी होने लगा है। जैसी कि जानकारी है, एक माननीय सांसद ने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में भी इस इशू को उठाने के लिए वो केस करने वाले हैं या केस कर चुके हैं। न केवल झारखंड वरन महाराष्ट्र, उड़ीसा, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में भी स्थानीय निकायों के चुनाव में ओबीसी आरक्षण को लेकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट आदेश दे दिया है कि वर्ष 2010 में जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का ट्रिपल टेस्ट के मामले में आदेश है, उसका बिना अनुपालन के ओबीसी आरक्षण के साथ चुनाव नहीं कराए जाएंगे। झारखंड सरकार के साथ समस्या है कि अरबों रुपए की का अनुदान नहीं मिल पा रहा है केंद्र सरकार से, लेकिन सत्ता पक्ष भी और विपक्ष भी पेशोपेश में है, क्योंकि दोनों ये चाहते हैं कि झारखंड की जो बहुत बड़ी आबादी है पिछड़ी जातियों की, बिना उनको प्रतिनिधित्व दिए हुए, आरक्षण दिए हुए यह चुनाव कराया जाना युक्ति संगत उन्हें प्रतीत नहीं हो रहा है। ट्रिपल टेस्ट क्या है, मैंने पहले के भी कई वीडियो में इसकी चर्चा की है कि एक बैकवर्ड कमी क्लासेस के लिए कमीशन अलग से बनना है, जो जनसंख्या और प्रतिनिधित्व का आंकड़ा संकलित करेगा और यह भी देखेगा कि उसका एक्चुअली प्रतिनिधित्व क्या है उन निकायों में। और अंतिम तीसरा ये होगा कि एससी एसटी का जो एग्जिस्टिंग रिजर्वेशन है उसके अतिरिक्त कितना रिजर्वेशन उनकी आबादी, पिछड़ी जाति की आबादी और प्रतिनिधित्व के हिसाब से दिया जा सकता है, जो 50% के लिमिट के अंदर हो, क्योंकि एससी एसटी और ओबीसी का आरक्षण मिलाकर 50% के लिमिट को क्रॉस नहीं करना है। अब यह समस्या हो रही है कि कई राज्य सरकार परेशान है और आने वाले दिनों में मैं समझता हूं कि देश के हर एक राज्य को इस समस्या को फेस करना होगा। क्या यह उचित नहीं होगा कि भारत सरकार इस इशू को सभी राज्य सरकारों के साथ और सभी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के साथ विमर्श करे और एक सम्यक नीति बनाई जाए कि जब जातिगत जनगणना होनी नहीं है एससी एसटी के अतिरिक्त, तो आखिर जनसंख्या क्या है पिछड़ी जाति की, ये कैसे पता लगाया जाए जिससे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ट्रिपल टेस्ट वाला जो ये बिंदु है इसका अनुपालन हो। और अगर जातिगत जनगणना नहीं होती है तो आबादी की गणना का एक ही रास्ता निकलता है कि जो वोटर लिस्ट है उस निकायों का प्रत्येक वार्ड वाइज उसमें घर घर का सर्वेक्षण करना होगा और जाति की जानकारी लेनी होगी। और ये जातिगत जब स्थिति पता लग जाएगी, क्योंकि अगर वोटर की जनगणना हो जाती है तो वही कमोबेश रेशियो आबादी का भी होगा। और यह भी देखना होगा कि गत चुनाव में उस निकाय स्तर पर, पूरे राज्य के स्तर पर क्या उनका प्रतिनिधित्व था। और वैसी परिस्थिति में जिला को आधार बनाकर, उनके निकाय को आधार बनाकर और राज्य के लिए पूरे तौर पर एक रोस्टर बनाकर कि एस सी एस टी के एग्जिस्टिंग रिजर्वेशन के अतिरिक्त ओबीसी का क्या रिजर्वेशन हो, इसका रास्ता निकलना चाहिए। और केंद्र सरकार और सभी राज्य सरकारों को मिलकर, और अभी के समय में तो झारखंड, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसी सरकारों को इसमें आगे बढ़ना चाहिए। और केंद्र सरकार एक सम्यक नीति बनाकर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के आदेश का कैसे पालन हो, इसकी एक नीति निर्धारित हो, ताकि सभी राज्य सरकारें उस आधार पर इसका अनुपालन करें और ओबीसी रिजर्वेशन जो निकायों में होना है ये हो। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में पिछड़ी जातियों को आबादी और प्रतिनिधित्व के डाटा के अनुसार 50 परसेंट लिमिट के अंतर्गत ही आरक्षण मिलना चाहिए। ये सभी राजनीतिक दल चाहते हैं, चाहे वो सत्ता में हो राज्य में या विपक्ष में हो। और ऐसी परिस्थिति में इस समस्या का अस्थायी निदान होना आवश्यक है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को अवश्य टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। सभी के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।